नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET upper primary English pedagogy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। CTET upper primary English pedagogy series की ये प्रमुख पांचवी वीडियो है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू कर लेते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, कहा जा रहा है which of the following are the steps involve in process approach of writing. Process approach को प्रक्रिया उपागम कहते हैं, लेखन की प्रक्रिया उपागम। लेखन जो होता है वो कई चरणों से होकर के गुजरता है। जैसे कि लेखन का मतलब होता है लिख करके अपने मौलिक विचारों को अभिव्यक्त करना। तो किसी भी टॉपिक के बारे में जब बच्चा अपने मौलिक विचारों को लिख करके अभिव्यक्त करता है तो क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, क्या-क्या चरण होते हैं। सबसे पहले उस किस टॉपिक पर लिखना है, इसको लेकर के बच्चे के मन में विचारों की उत्तेजना जन्म लेती है, यानी ब्रेन स्टॉर्मिंग। तो सबसे पहले ब्रेन स्टॉर्मिंग होगा। देखिए पहले विकल्प में और तीसरे विकल्प में ब्रेन स्टॉर्मिंग दिया गया है, बाकी के दूसरे और चौथे में ब्रेन स्टॉर्मिंग स्टार्ट से नहीं है, हमारा उत्तर नहीं हो सकता। ठीक है, उसके बाद से मोटा मोटी आउटलाइन तैयार किया जाता है। आउटलाइन में क्या होता है, जैसे देखिए एक ही टॉपिक पर एक ही टॉपिक पर पूरी एक किताब भी लिखी जा सकती है, उसको 500 शब्दों में भी समराइज किया जा सकता है, उसको एक पैराग्राफ में भी समराइज किया जा सकता है। यानी कि मोटा मोटी बाउंड्री सेट करना कि कितना हमें लिखना है, कितने बड़े स्तर पर या फिर कितने छोटे स्तर पर इसको समराइज करना है, ये आउटलाइन किया जाता है। दूसरे स्तर पर आता है आउटलाइन। अब तीसरे वाले में देखिए ड्राफ्टिंग दिया गया है और पहले वाले में आउटलाइन दिया गया, तो तीसरा वाला गलत हो गया। अब तो क्लियर हो गया, आगे का तो समझना नहीं है, पहला ही हमारा विकल्प सही हो जाएगा। फिर भी मैं क्लियर करता हूं। देखिए सबसे पहले ब्रेन स्टॉर्मिंग यानी किस टॉपिक पर लिखना है, विचारों की उत्तेजना। उसके बाद से बाउंड्री सेट करना कि कितना लिखना है। उसके बाद से ड्राफ्टिंग की जाती है। ड्राफ्टिंग में क्या होता है कि हम किस टॉपिक पर लिखेंगे, उसमें हेडिंग क्या होगा, सब हेडिंग क्या होगा, वो ड्राफ्टिंग में होता है। उसके बाद से रिवाइज किया जाता है, चेक किया जाता है कि क्या ये सब कुछ सही है। उसके बाद से प्रूफ रीडिंग होता है, यानी प्रूफ रीडिंग में चेक करने के बाद से करेक्शन आता है कि अगर कुछ संशोधन करने की आवश्यकता है तो वो संशोधन भी किया जाएगा, और अंत में फाइनल ड्राफ्टिंग होता है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, an achievement test in language education means, यानी कि एक अचीवमेंट का मतलब क्या होता है, उपलब्धि होता है। एक उपलब्धि परीक्षण भाषा की कक्षा में क्या होता है, इसका क्या मतलब है, ये हमसे पूछा जा रहा है। ध्यान से समझिएगा, अचीवमेंट का मतलब होता है कि आपने किस सीमा तक, किस हद तक उस आ, में महारत हासिल कर लिया या फिर उस उपलब्धि को प्राप्त कर लिया। ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहले विकल्प में ही दिया गया है, देखिए to measure the extent, extent का मतलब होता है किस सीमा तक या फिर किस हद तक, of learning of the material presented in the particular course, यानी पर्टिकुलर किसी कोर्स में, पर्टिकुलर किसी टॉपिक पे, पर्टिकुलर किसी सब्जेक्ट में आपने किस हद तक एक तरीके से दक्षता हासिल कर ली है, उसी को मेजर करने को हम लोग अचीवमेंट टेस्ट बोलते हैं। विकल्प नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया था, which of the following statement is not true of language learning and acquisition, यानी कि भाषा अधिगम और भाषा अर्जन के संदर्भ में दिए गए विकल्पों में से कौन सा सही नहीं है। निगेटिव सेंस में पूछा जा रहा है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहले विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि learning of mother tongue and home language is language acquisition, यानी कि जो मातृभाषा होती है और जो गृह भाषा होती है, यानी घर की जो भाषा होती है, उसको सीखना लैंग्वेज एक्विजिशन यानी भाषा अर्जन कहते हैं। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि बच्चे की जो फर्स्ट लैंग्वेज है, मदर टंग है, उसको बच्चा नेचुरल इन्वायरमेंट में एक्वायर करता है, जिसे हम लोग भाषा अर्जन बोलते हैं। तो ये तो विकल्प पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। दूसरा देखिए, learning of foreign language is language learning, बिल्कुल सही बात है, फॉरेन लैंग्वेज बच्चे की सेकेंड लैंग्वेज या फिर टारगेट लैंग्वेज हो सकती है। अब टारगेट लैंग्वेज को बच्चा औपचारिक तरीके से विद्यालय में सीखता है व्याकरण के नियमों के अंतर्गत। तो व्याकरण के नियमों के अंतर्गत औपचारिक तरीके से सीखने को ही तो लर्निंग बोलते हैं, यही तो बोला जा रहा है। तो ये भी पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, language learning takes place in a context, यानी कि कहा जा रहा है कि जो भाषा सीखी जाती है वो किसी संदर्भ में सीखी जाती है। बिल्कुल सही बात है, भाषा के अंतर्गत व्याकरण भी आता है। तो व्याकरण कैसे बच्चे को बताया जाता है? कॉन्टेक्स्ट में बताया जाता है। जैसे जो कुछ भी कहानी सुनाई जा रही है या फिर जो कुछ भी बच्चे को लेख पढ़ाया जा रहा है, उसी के माध्यम से बच्चे को व्याकरण बताया जाता है, तो उसी की तो बात कर रहा है, तो ये भी पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं हो सकता। एक ही विकल्प बच्चा, ऑप्शन नंबर चार देखिए क्या कहा जा रहा है, grammar learning is essential for language learning, यानी भाषा सीखने के लिए व्याकरण का सीखना महत्वपूर्ण है, जरूरी है, ये बोला जा रहा है। तो ये विकल्प निगेटिव है। कैसे निगेटिव है? आप कहेंगे कि अब तो लर्निंग में यानी अधिगम में तो व्याकरण सिखाया ही जाता है, लेकिन यहां पर निगेटिव इसलिए क्योंकि आपने एक मेथड पढ़ा होगा, डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड में क्या होता है कि वो भी टारगेट लैंग्वेज को सिखाने की मेथड है, यानी अंग्रेजी सिखाने का मेथड है, लेकिन उसमें व्याकरण के नियमों पर जोड़ ही नहीं दिया जाता है। जो टारगेट लैंग्वेज है उसी का इन्वायरमेंट दे दिया जाता है कि बच्चे उसी टारगेट लैंग्वेज में ही बात करेंगे, उसी टारगेट लैंग्वेज में इंटरेक्शन करेंगे, वहां पर मदर टंग का प्रयोग किया ही नहीं जाता है। तो जिस प्रकार से बच्चे होम लैंग्वेज या फिर फर्स्ट लैंग्वेज को एक्वायर किए हुए हैं, उसी प्रकार से उनको माहौल दे दिया गया टारगेट लैंग्वेज में, और टारगेट लैंग्वेज में व्याकरण की बात नहीं की जाती है। तो यानी कि जो ग्रामर लर्निंग है वो एक तरीके से एसेंशियल नहीं माना जा सकता, क्योंकि डायरेक्ट मेथड में कहाँ ग्रामर बच्चे को बताया जा रहा है। तो ये विकल्प निगेटिव है, चूंकि हमसे निगेटिव वाला ही पूछा गया था, ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, how many language are listed in the Indian constitution as recognised language, यानी कि हमसे पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेज का दर्जा प्राप्त है। तो ये टोटल 22 भाषा हैं। आठवीं अनुसूची में संविधान के, भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में टोटल 22 भाषाओं का जिक्र किया गया। कौन कौन से ये भाषा? पहला है असमिया, दूसरा बंगाली, तीसरा बोडो, चौथा डोगरी, पांचवा गुजराती, छठा हिंदी, सातवां कन्नड़, आठवां कश्मीरी, नौवां कोंकणी, दसवां मैथिली, ग्यारहवां मलयालम, बारहवां मणिपुरी, तेरहवां मराठी, चौदहवां नेपाली, पंद्रहवां उड़िया, सोलहवां पंजाबी, सत्रहवां संस्कृत, अठारहवां संथाली, उन्नीसवां सिंधी, बीसवां तमिल, इक्कीसवां तेलुगु और बाईसवां उर्दू। ये टोटल 22 भाषा हैं जिसको आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया भारतीय संविधान के। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, a teacher allocates theme of varied nature to her learners in group and ask them to collect data, organise them in order and to write report to be presented before the class. What is this language learning task? ध्यान से समझिएगा, एक शिक्षक है जो कि बच्चे को अलग-अलग प्रकार के, अलग-अलग नेचर के बच्चों को ग्रुप में यानी कि समूहों में डेटा को कलेक्ट करने के लिए यानी कि आंकड़ों को एकत्रित करने के लिए और उनको ऑर्गेनाइज करने के लिए बोलते हैं, ठीक है, और उसके साथ साथ एक रिपोर्ट लिखने के लिए बोलते हैं और पूरी कक्षा के सामने प्रस्तुत करने के लिए कहा जाता है। भाषा अधिगम के संदर्भ में ये कौन सा प्रक्रिया है, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो देखिए, सबसे पहले डाटा को कलेक्ट करने की बात की जा रही है, उनको अरेंज करने की, ऑर्गेनाइज करने की बात की जा रही है, उसके बाद से रिपोर्ट तैयार करने की बात की जा रही है। तो रिपोर्ट किसमें तैयार किया जाता है? प्रोजेक्ट वर्क में। सबसे प्रोजेक्ट वर्क में क्या होता है, सबसे पहले बच्चों को किसी एक टॉपिक पर डेटा को कलेक्ट करने के लिए बोला जाता है, चाहे वो किसी से पूछ करके हो सकता है या फिर इंटरनेट के माध्यम से या फिर किसी भी प्रकार से डेटा को कलेक्ट किया जाता है। उसके बाद से किस रिजल्ट की जरूरत है, मतलब कि किस, अब उस जो भी हमें डेटा कलेक्शन हो गया, अब उसको एनालाइज करने की जरूरत होती है। एनालाइज करने के जैसे कि जो भी हमारा रिजल्ट होगा, जैसे कि मान लीजिए कि 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी लोग शिक्षित थे, तो उन डेटा को एनालाइज करके ही तो निकाला गया होगा, तो उसी को ऑर्गेनाइज करना कहा जाता है ऑर्डर में, या फिर एनालिसिस करना कहा जाता है। उसके बाद से एक रिपोर्ट लिखने की बात की जा रही है और पूरी कक्षा के सामने प्रस्तुत करने की बात की जा रही है। तो ये सब किसके अंग है? ये सभी प्रोजेक्ट वर्क के अंग है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 प्रोवाइड्स फॉर, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 निम्नलिखित में से किसके बारे में संस्तुति करता है, क्या प्रोवाइड करता है, ये हमसे पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है mother tongue as medium of instructions up to class tenth. कहा जा रहा है कि दसवीं कक्षा तक जो इंस्ट्रक्शन का माध्यम होगा, यानी कि इंटरेक्शन करने का जो माध्यम होगा, जो लैंग्वेज होगा, वो मदर टंग बताया जा रहा है। तो ये विकल्प गलत है, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में ये बातें मेंशन है कि जहां तक संभव हो वहां तक आठवीं कक्षा तक मदर टंग का प्रयोग करने के लिए बोला गया है, दसवीं कक्षा तक नहीं। विकल्प गलत हो गया। दूसरा देखिए, English as medium of instruction from early years of schooling and up to class tenth. कहा जा रहा है कि इंग्लिश में बच्चों को पढ़ाया जाए, तो ये भी विकल्प निगेटिव है, क्योंकि बच्चे की मातृभाषा की बात की गई है। अब जिसका मातृभाषा इंग्लिश नहीं होगा उसको जबरदस्ती इंग्लिश में थोड़ी पढ़ाया जाएगा। विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, medium of learning should be Discrimination discretion of the state and parents, यानी कि ये कहा जा रहा है कि जो भाषा का माध्यम होगा वो एक तरीके से राज्य तय करेगा या फिर जो माता पिता तय करेंगे उसके आधार पर बताया जा रहा है। तो ये भी विकल्प निगेटिव है। अब मान लीजिए उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो हिंदी के तौर पर देखा जाता है, लेकिन मान लीजिए कि साउथ का कोई बालक जिसके माता पिता का ट्रांसफर यहाँ यूपी में हुआ और यूपी में उस बच्चे का एडमिशन हुआ तो वो हिंदी नहीं जानता है, तो आप उसको जबरदस्ती हिंदी में थोड़ी बताएंगे। उसकी जो मदर टंग है, मान लीजिए तमिल, तेलुगु, मलयालम कुछ भी हो सकती है, तो उसमें बच्चे को एनसीएफ 2005 के बहुभाषिकता के नियम के अनुसार उसको उसकी ही मातृभाषा में अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका देंगे, जबरदस्ती उसको हिंदी में नहीं थोपेंगे, क्योंकि यहां पर राज्य की भाषा की अगर बात करें तो हिंदी राज्य भाषा थी, लेकिन उस हिंदी कहां वो जान रहा है, नहीं जान रहा है ना, इस वजह से उसको उसकी मदर टंग में प्रयोग करने का मौका देंगे। और साथ ही साथ माता पिता किस लैंग्वेज में कंफर्टेबल है ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। हो सकता है माता पिता अंग्रेजी बोल लेते हो लेकिन बच्चा अंग्रेजी नहीं जान रहा है, तो यहां पर माता पिता या फिर राज्य का भाषा से कोई लेना देना ही नहीं है, बच्चे की मदर टंग की बात की जानी चाहिए। विकल्प गलत हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, मदर टंग और home language as medium of instruction up to the up to at least class eighth. यही मैं बोल रहा था कि जहां तक संभव हो कम से कम कक्षा आठवीं तक बच्चे के लिए पढ़ाने की जो भाषा होगी वो मदर टंग यानी कि मातृभाषा या फिर होम लैंग्वेज या फिर घर की भाषा होगी। विकल्प नंबर चार यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था लैंग्वेज लर्निंग एज, यानी कि भाषा अधिगम क्या है, ये हमसे पूछा जा रहा है। भाषा अधिगम, ठीक है, यानी कि बच्चा एक तरीके से कॉन्शियसली लैंग्वेज के व्याकरण के नियमों के अंतर्गत उस भाषा को सीखता है, ठीक है, इसी को ध्यान में रखकर के उत्तर ढूंढेंगे। चौथे विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि conscious attempt by the teacher, यानी कि शिक्षक के द्वारा एक तरीके से कॉन्शियसली अटेम्प्ट करने की बात की जा रही है। तो यहां पर आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं। शिक्षा भाषा किसको सीखना है, बच्चे को सीखना है, तो टीचर थोड़ी अटेम्प्ट करेगा, बच्चा खुद प्रयास के माध्यम से, अपने प्रयत्न के माध्यम से, अन्वेषण के माध्यम से, खोज के माध्यम से अपने ज्ञान का निर्माण करेगा। यहां पर टीचर की बात कर रहा था, विकल्प निगेटिव हो गया, क्योंकि टीचर जब एक्टिव है तो बच्चा निष्क्रिय है, इस वजह से विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं हो सकता। तीसरा देखिए, an act which occurs naturally, कहा जा रहा है कि एक ऐसा एक्ट जो कि स्वतः हो रहा है, नेचुरली नेचुरल इन्वायरमेंट में हो रहा है, तो नेचुरल इन्वायरमेंट में जब भाषा बच्चा सीखता है तो उसे हम लोग लैंग्वेज एक्विजिशन बोलते हैं। और प्रश्न हमसे लैंग्वेज लर्निंग के बारे में पूछा गया, तो ये भी विकल्प निगेटिव हो गया। नेचुरल इन्वायरमेंट का कहने का मतलब कि जैसे देखिए बच्चे का जन्म जब परिवार में होता है तो उसको व्याकरण का नियम नहीं सिखाया जाता है, वो नेचुरल इन्वायरमेंट में बड़े लोगों का अनुकरण करते करते उस भाषा को बोलना सीख जाता है, तो उसे हम लोग भाषा अर्जन कहते हैं, भाषा अधिगम नहीं कहते हैं। पहला विकल्प देखिए, not a conscious attempt by the learner, कहा जा रहा है कि बच्चे जो है वो कॉन्शियस नहीं है, सचेत नहीं है भाषा को सीखने में, तो सचे, बिना सचेतन के अनौपचारिक तरीके से भाषा को जब सीखा जाता है तो उसे भाषा अर्जन कहते हैं, लैंग्वेज एक्विजिशन कहते हैं। ये लैंग्वेज एक्विजिशन है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू देखिए, conscious attempt by the learner. Conscious का मतलब कि एक तरीके से सचेत मन से, अब सचेत मन से बच्चा जब प्रयास कर रहा है तो व्याकरण के नियमों के अंतर्गत सीखेगा। तो ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, क्योंकि जब बच्चा औपचारिक तरीके से व्याकरण के नियमों के अंतर्गत भाषा को सीखता है तो उसे ही लैंग्वेज लर्निंग कहते हैं, यानी भाषा अधिगम कहते हैं। विकल्प नंबर दो यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, which of the following is not a bottom up sub skill of listening, यानी कि कहा जा रहा है कि श्रवण, लिसन का मतलब क्या होता है, सुनना होता है, श्रवण। तो श्रवण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा बॉटम अप सब स्किल नहीं है। बॉटम अप का मतलब क्या हुआ, ध्यान से समझिए। दो प्रकार के स्किल होते हैं सुनने में, एक होता है up to bottom, up to bottom और दूसरा होता है बॉटम टू अप, ठीक है। तो अप टू बॉटम में क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए, एक ध्यान से समझिएगा, मैं यहां पर एक वर्ड लिख रहा हूं मोटिवेशन। मोटिवेशन को दो पार्ट में हम लोग बांटते हैं, पहला इंटरनल हो जाता है और दूसरा हो जाता है एक्सटर्नल। इंटरनल में कई इसके प्रकार हो सकते हैं और एक्सटर्नल में भी कई प्रकार हो सकते हैं, ठीक है। तो जब मैं अप टू डाउन के की बात करूंगा या फिर अप टू बॉटम की बात करूंगा, अप टू डाउन ऊपर से नीचे की बात करूंगा, तो सबसे पहले ऊपर मेन थीम मोटिवेशन ही है। मोटिवेशन के अंतर्गत ही ये सब पार्ट बचे हुए हैं, तो ये पूर्ण के तौर पर देखा जाएगा, पूर्ण मतलब कि संपूर्ण। और जब हम लोग नीचे की तरफ जाएंगे तो ये इसका पार्ट हो गया, किसी भी चीज का पार्ट उसका अंश बोला जाता है। यानी कि जब हम लोग पूर्ण से अंश की तरफ चलेंगे तो इसे हम लोग बोलते हैं up to down approach, up to down approach बोलते हैं, यानी ऊपर से नीचे। लेकिन जब बॉटम टू अप अप्रोच की बात की जाती है तो हम लोग अंश से पूर्ण की तरफ चलते हैं। देखिए इंटरनल मोटिवेशन ये किसका भाग है, ये मोटिवेशन का भाग है, यानी ये अंश हो गया। और अंश से ऊपर की तरफ जाना, अंश से संपूर्ण की तरफ जाना, यानी बॉटम टू अप अप्रोच। यानी कि हमसे प्रश्न में बॉटम टू अप की ही बात की गई है, तो बॉटम टू अप अप्रोच में पहले अंश की बात की जाएगी, उसके बाद संपूर्ण की बात की जाएगी, ठीक है। हमसे प्रश्न चूंकि निगेटिव सेंस में पूछा गया है तो यानी कि वो वाला विकल्प हमारा सही होगा जो कि अप टू डाउन अप्रोच की बात करेगा, यानी जो सारांश की बात करेगा, जो थीम की बात करेगा, जो मेन आइडिया की बात करेगा, वही हमारा उत्तर होगा, ठीक है। चलिए पहले विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है रिकॉग्नाइजिंग प्रोमिनेंट डिटेल्स, डिटेल्स की बात की जा रही है, यानी कि छोटी छोटी जानकारियों की बात की जा रही है। तो छोटी छोटी जानकारी, जैसे मान लीजिए मोटिवेशन मैंने लिखा था, ये तो संपूर्ण जानकारी हो गई। अब उसमें से इंटरनल मोटिवेशन वो छोटी जानकारी हो गई, यानी अंश हो गया। तो अंश से संपूर्ण की तरफ चलना, ये तो बॉटम अप्रोच है, बॉटम अप अप्रोच है, तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। सेलेक्टिंग डिटेल्स, अब किसी लेख में से किसी पर्टिकुलर एक डिटेल को सेलेक्ट चुनने की बात की जा रही है, यानी कि अंश की बात की जा रही है। तो अंश की जब भी बात होगी तो वो हमारा बॉटम अप सब स्किल होता है, और ये प्रश्न हमसे नेगेटिव सेंस में पूछा गया था तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि ये पॉजिटिव था और प्रश्न नेगेटिव सेंस में पूछा गया है। तीसरा देखिए फाइंडिंग स्ट्रेस्ड सिलेबल्स, यानी कि कहा जा रहा है कि ऐसे सिलेबल को चुनना जिस पर स्ट्रेस दिया गया यानी जोड़ दिया गया है, तो ये भी कहीं ना कहीं किसी अंश की बात करेगा, क्योंकि पर्टिकुलर सिलेबस कहीं ना कहीं उस लेख में कहीं एक छोटा सा पार्ट ही तो है, यानी अंश ही तो है। तो ये भी अंश की बात कर रहा है, विकल्प पॉजिटिव हो गया बॉटम अप सब स्किल के अनुसार, लेकिन प्रश्न हमसे नेगेटिव सेंस में पूछा गया था, ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, finding the main idea. Main idea यानी कि सारांश की बात की जा रही है, समराइज की बात की जा रही है। तो जब भी सारांश की बात की जाएगी या फिर समराइज करने की बात की जाएगी तो वो हमेशा अप टू डाउन अप्रोच होता है। आप सिंपली आप ऐसे समझिए ना कि जब मैंने मोटिवेशन शब्द लिखा था वो मेन सारांश है, उसी के अंदर अब हम लोग इंटरनल मोटिवेशन और एक्सटर्नल मोटिवेशन की बात करेंगे। तो जब मेन आइडिया की बात की जाएगी तो मेन आइडिया तो आपका क्या था, वही मोटिवेशन ही तो था। तो मोटिवेशन मेन आइडिया हो गया, यानी ऊपर से नीचे की तरफ चलने की बात की जा रही है, ये अप टू डाउन अप्रोच है। और प्रश्न हमसे बॉटम टू अप अप्रोच के बारे में पूछा गया था, तो चूंकि ये निगेटिव सेंस में और प्रश्न भी हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था, ऑप्शन नंबर चार यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, all children learn the mother tongue without any serious attempt to learn it, this is described as. कहा जा रहा है कि सभी बच्चे जो मातृभाषा होती है वो बिना किसी सीरियस अटेम्प्ट के सीख जाते हैं, अपनी मदर टंग बिना किसी सीरियस अटेम्प्ट के सीख जाते हैं। इसका कौन सही तरीके से व्याख्या करता है? तो इसके बारे में जो नॉम चॉम्स्की थे उन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि सभी बच्चे जो होते हैं वो एक लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के साथ जन्म लेते हैं जो कि उनको भाषा अर्जित करने में मदद करता है और टारगेट लैंग्वेज को भी सीखने में मदद करता है। और जन्मजात का मतलब क्या होता है, इनेट बोला जाता है। जन्मजात का मतलब इनेट, यानी जन्म से ही ये लैंग्वेज डिवाइस बच्चे में होती है। देखिए इनेट लैंग्वेज फैकल्टी, यानी कि जन्मजात बच्चे इस लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के साथ जन्म लेते हैं। विकल्प नंबर तीन इसका बिल्कुल सही जवाब है। यही नॉम चॉम्स्की का जो स्टेटमेंट है ये सही तरीके से व्याख्या करता है इस स्टेटमेंट का, क्योंकि बच्चे तभी बिना सीरियस अटेम्प्ट के सीख पाएंगे जब उनके अंदर लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होगा जो कि उनको मदद करेगा मदर टंग को एक्वायर करने के संदर्भ में। ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, which approach to language teaching learning advocates input interaction output as essential element of processing of learning. ध्यान से समझिएगा, कहा जा रहा है हमसे कि निम्नलिखित अप्रोच में से कौन सा एक अप्रोच भाषा अधिगम के संबंध में ये एडवोकेट करता है, ये कहता है कि जो भाषा सीखने का महत्वपूर्ण अंग है, जो महत्वपूर्ण एलिमेंट है, वो इनपुट फिर उसी भाषा में इंटरेक्शन करना यानी अंतःक्रिया करना, बातचीत करना और उस भाषा को सीखना है। यानी कि जिस जो भाषा टारगेट लैंग्वेज है उसी को इनपुट के तौर पर दिया जा रहा है और उसी में इंटरेक्शन किया जा रहा है और उसी को सीखा जा रहा है। तो ये किस लैंग्वेज में होता है, मतलब किस अप्रोच में होता है? तो आप जानते हैं ये डायरेक्ट मेथड में होता है। डायरेक्ट मेथड में क्या होता है, जैसे कि देखिए बच्चे का जो टारगेट लैंग्वेज है, मान लीजिए इंग्लिश है, तो इंग्लिश का ही इन्वायरमेंट दे दिया जाता है, इंग्लिश का ही इन्वायरमेंट दे दिया जाता है, यानी इन्वायरमेंट देना यानी इनपुट दिया गया। अब बच्चा इंग्लिश में ही इंटरेक्शन कर रहा है यानी अंतःक्रिया कर रहा है, और बच्चा इंग्लिश को ही सीख रहा है यानी आउटपुट क्या होगा, इंग्लिश ही होगा। यानी कि डायरेक्ट मेथड क्या होता है, नेचुरल प्रोसेस होता है। नेचुरल प्रोसेस यानी कि जिस प्रकार से बच्चा अपनी मदर टंग को एक्वायर करता है उसको कोई अलग से ग्रामर का नियम तो बताया नहीं गया, डायरेक्ट मेथड में भी अलग से बच्चे को ग्रामर का नियम तो बताया नहीं जा रहा है। जो लैंग्वेज सिखाना है उसको इनपुट दिया गया, बच्चे उसी में इंटरेक्शन करेंगे और उसी लैंग्वेज को सीख रहे हैं। और नेचुरल इन्वायरमेंट में जब बच्चा भाषा को अर्जित करता है उसमें भी क्या होता है कि बच्चा जिस लैंग्वेज को जो मदर टंग सीखना चाहता है, जो मदर टंग सीख रहा है वो कैसे करता है? बच्चे को मदर टंग में ही इनपुट दिया गया। कैसे? जब बच्चे का जन्म परिवार में हुआ तो अपने आसपास अपने पा, मम्मी पापा, अपने बड़े सदस्यों, परिवार के सदस्यों को उसी भाषा में इंटरेक्शन करते हुए सुन रहा है। सुनने से उसको इनपुट मिला उस भाषा का। उसके बाद से धीरे धीरे वो वर्णों को मिला करके बोलना शुरू किया, बोलना शुरू किया यानी इंटरेक्शन किया। उसके बाद से वह उस भाषा को एक्वायर कर लेता है, यानी उस भाषा को सीख जाता है, आउटपुट हो गया। तो ये क्या होता है? ये नेचुरल अप्रोच होता है। इसी को बोलते हैं। ऑप्शन नंबर एक में देखिए नेचुरल अप्रोच इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। विकल्प नंबर एक यहां पर बिल्कुल सटीक जवाब है। दोस्तों CTET UPPER PRIMARY ENGLISH PEDAGOGY के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी प्रीवियस ईयर सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।